आज मैं आपके साथ पालक की बिल्कुल नई रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो अक्सर हम शादियों में खाते हैं। यहाँ पर मैंने दो गिलास पानी जो है कढ़ाई में रख दिया है और यहाँ पर पालक ली है, ये 250 ग्राम पालक है जिसको मैंने अच्छी तरह से दो तीन बार वॉश कर लिया है और इस पानी में हम इसको तीन चार मिनट के लिए बॉईल करेंगे। बहुत जल्दी पालक हमारी बॉईल हो जाती है, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। बस जैसे हम ब्लांच करते हैं ना, उसी तरीके से हमें करना है। तो ये देखिए सॉफ्ट हो चुकी है काफ़ी। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इस पालक को हम निकाल लेंगे, पानी से अलग निकाल लेंगे और ठंडा करके इसका हमें एक पेस्ट तैयार करना है। तो ये सब्ज़ी जो है ना, ये इतनी टेस्टी बनती है, नए स्टाइल की सब्ज़ी है ये। palak paneer तो हम बनाते ही रहते हैं, लेकिन अगर आपने एक बार पालक और corn ki sabzi बना ली ना, तो आप उस सब्ज़ी को भी भूल जाएंगे। अब इसी कढ़ाई में मैं थोड़ा सा यहाँ पर एक बड़ा चम्मच बटर डाल रही हूँ। बटर से इस सब्ज़ी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और एक बड़ा चम्मच ही यहाँ पर ऑयल डाल रही हूँ ताकि बटर जो है ना वो जले नहीं। अब इसमें हम थोड़ा आधा छोटा चम्मच जो है वो जीरा डाल देंगे और जीरे की जैसे ये जीरा चटक जाएगा, यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं जिनको मैंने ना चॉप कर लिया है। आप चाहें तो इसका पेस्ट भी बना सकते हैं। और प्याज को हम ना देखिए गोल्डन ब्राउन होने तक इसी तरह तरीके से पकाएंगे। और इसमें आधा छोटा चम्मच हम डाल देंगे अदरक का पेस्ट। आप अगर लहसुन खाते हैं तो इसमें लहसुन बहुत ही अच्छा लगता है, तो आप लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं। और इसके बाद देखिए यहाँ पर मैं डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च और थोड़ी सी हल्दी और एक बड़ा चम्मच यहाँ पर मैंने धनिए का पाउडर डाला है। हल्दी बहुत कम डालते हैं क्योंकि ये हरे रंग की सब्जी है ना, इसलिए इसमें हल्दी डालने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पर दो टमाटर मैंने पीस लिए हैं। आजकल लाल टमाटर नहीं है ना, इसलिए इसका रंग ऐसा है, तो वैसे इसमें ज़रूरत भी नहीं है लाल टमाटर की। तो अब इस मसाले को अच्छी तरह से हम भून लेंगे एक बार। और यहाँ पर मैंने ना थोड़े से कॉर्न जो हैं इनको बॉईल कर लिए हैं। कुकर में मैंने दो तीन सीटी लगवा ली हैं क्योंकि आजकल फ्रेश कॉर्न आ रहे हैं, तो ये बड़े मीठे होते हैं और इसका स्वाद पालक के साथ बहुत अच्छा लगता है। और ये जो पालक का पेस्ट हमने तैयार किया था इसको भी हम इसमें डाल देंगे और थोड़ा सा पानी भी इसमें डाल देंगे जो बर्तन में लगा हुआ है। और अच्छी तरह से इस सबको एक बार हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें आधा छोटा चम्मच मैं ना नमक डाल रही हूँ। नमक इसमें थोड़ा कम डलता है क्योंकि पालक में अपना सॉल्ट होता है, तो इसलिए ज़्यादा नमक नहीं डालना। पालक वैसे भी ढाई सौ ग्राम देखने में लगती है, बाद में थोड़ी सी हो जाती है। और इसको अब हम ढक के ना पाँच छः मिनट के लिए रख देंगे।
बहुत जल्दी ये सब्ज़ी तैयार हो जाती है। इसको बहुत ज़्यादा हमें गाढ़ा भी नहीं करना है, बहुत ज़्यादा इसको पतला भी नहीं रखना है। और जब आप एक बार इसके बनाएंगे तो बहुत ही आपको अच्छी लगेगी। और थोड़ा सा इसमें हम चीज़ भी डाल देंगे ग्रेट करके। आप चाहें तो क्रीम भी डाल सकते हैं, मलाई भी डाल सकते हैं। और अगर आपको मेरी रेसिपी बहुत सिंपल सी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे कमेंट देकर ज़रूर बताइए।